दोस्तों, बालों का झड़ना या फिर टूटना या बालों का लंबे नहीं हो पाना, इन सभी परेशानियों से हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। सोचते हैं कि काश कोई ऐसा तेल हमें मिल जाता, कोई ऐसा होम रेमेडी मिल जाता जिससे हम अपने बालों की समस्या को दूर कर पाते। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस इस वीडियो में एक ऐसा रेमेडी आपसे शेयर करने वाली हूँ जिसे यूज़ करने के बाद आप अपने बालों को घना भी कर पाएंगे, बालों को झड़ने से भी तेज़ी से रोक पाएंगे और बालों में अगर स्मूथनेस नहीं है तो बालों में अच्छा सा स्मूथनेस भी ला सकते हैं। अगर बाल सफ़ेद होना शुरू हो गए हैं तो आप उस प्रोसेस को कम भी कर सकते हैं और सफ़ेद हो चुके बालों को वापस धीरे धीरे करके काला भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, इसे कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है, इसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और सबसे ख़ास बात पता है क्या है, आपको इस रेमेडी को अपने बालों पर लगा करके नहीं रखना है, सिर्फ आपको इसे नहाते टाइम यूज़ करना है और सप्ताह में सिर्फ दो या तीन दिन ही इसे यूज़ करना है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा बीटरूट। बीटरूट अगर फ्रेश आपको मिल जाता है तो इससे बेहतर तो कोई हो ही नहीं सकता, लेकिन कई बार हमारे पास अवेलेबल नहीं होता है तो आप अमेजोन या फिर कोई भी शॉपिंग ऐप से बीटरूट पाउडर परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये सस्ते दामों पर इजीली अवेलेबल है, आप उतना इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने बालों के लिए। तो मेरे पास यहाँ पर फ्रेश बीटरूट था, चुकंदर था, तो इसे आ, इसका छिलका हटा लेना है और छोटे-छोटे टुकड़ों में एकदम पतला पतला पीसेस में काट लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप इसे पीसते हैं ना मिक्सी जार में डाल करके, फिर अगर आप इसे पीस लेते हैं तो वो भी बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन मैं यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट।
रही हूँ।
बीटरूट में कैरोटीनॉइड होता है जो हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को फास्ट कर देता है। अगर हमारे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन फास्ट रहेंगे तो हमारे बालों का झड़ना तो वैसे भी कम हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमें ये कोशिश करना है कि हमारे स्कैल्प में प्रॉपर तरीके से, मतलब प्रॉपर वे में ब्लड सर्कुलेशन हो पाए, इससे हमारे बालों का झड़ना एकदम कम हो जाता है। तो बीटरूट इसके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आपके पास। तो यहाँ पर आपको इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। और फ्रेंड्स, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी भी होता है, एंटी फंगल प्रॉपर्टी भी होता है। तो अगर आपके स्कैल्प में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ हो गए हैं या फिर कोई भी इन्फेक्शन वगैरह हो गए हैं, तब भी आप बीटरूट का जूस यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर दूसरा जो चीज़ डाल रहे हैं वो है रीठा। अगर आप अपने बालों से परेशान हो गए हैं ना, तो आपको इतना तो पता होगा ही कि आंवला, रीठा और सिकाकाई, ये तीनों का कॉम्बिनेशन कितना अच्छा होता है हमारे बालों के लिए। कोई भी चीज़ अगर काम नहीं कर रहा है तो सिर्फ आंवला, रीठा, सिकाकाई आप यूज़ कर रहे हैं तो वो धीरे-धीरे आपके हेयर से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसे ठीक करने में मदद करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम लेंगे रीठा, सिकाकाई और आंवला, ठीक है फ्रेंड्स। रीठा और सिकाकाई क्लिनजिंग एजेंट है जो हमारे बालों को अच्छे से बिना डैमेज किए साफ़ करता है, मतलब बालों स्कैल्प को साफ़ करने का काम करता है, अच्छे से झाग भी देता है। और यहाँ पर हम आंवला ऐड कर रहे हैं तो आंवला से विटामिन सी भरपूर मात्रा में हमें मिल जाता है। विटामिन सी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्पेशली आंवला ही हमारे बालों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप डेली एक आंवला खाते हैं या फिर आंवला का जूस पीते हैं तो फ्रेंड्स यकीन मानिए आपके बाल कभी भी ना तो झड़ेंगे और ना ही बालों में कोई प्रॉब्लम्स आएंगे।
तो हमें तो वो सब करना होता ही नहीं है, तो हम रेमेडी ही यूज़ कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये रेमेडी भी बहुत अच्छा वर्क करेगा, आप यूज़ करके देखना, आपको रिजल्ट आपके सामने ही होगा। तो ये सारी चीज़ें हमने ले ली है। अब हमें लेना है एक हेवी तल वाला बर्तन एंड उसके बाद हमें इन सारी चीज़ों को यहाँ पर डाल देना है। फ्रेंड्स, हमें सिंपली यहाँ पर क्या करना है ना, एक गिलास के करीब पानी डाल लेना है और उबाल लेना है। उबालना हमें तब तक है जब तक कि ये पानी है ये थोड़ा गाढ़ा नहीं हो जाता है तब तक हमें उबालना है।
ये देखिए
देखिए दोस्तों, जब हम इसे उबालेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा झाग बन जाता है, क्योंकि हमने इस पर रीठा और सिकाकाई भी डाला है ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है और आप इससे अपने बालों को धो सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है।
जब आप तो यहाँ
इस रेमेडी को बनाएंगे ना फ्रेंड्स, तो यकीन मानिए आप इसका कलर ही देख के बहुत खुश हो जाएंगे। और पता है जब आप इसे यूज़ करेंगे तो ये आपके बालों में बहुत ही अच्छा सा कलर भी लेकर के आता है, बहुत ही आपके बालों को चमकदार भी बनाता है और शाइनी भी बना देता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे हाई फ्लेम पर उबाल रही हूँ। And friends, high flame starting में आपको उबालना है, उसके बाद बिल्कुल लो फ्लेम कर देना है और धीरे धीरे करके इसे पकाना है, ताकि जो बीट रूट का जो गुडनेस है, जो प्रॉपर्टी है, वो सारा का सारा गुडनेस इस पानी में आ जाए। साथ ही साथ आंवला भी हमने पाउडर फॉर्म में यूज़ नहीं किया है ना, तो आंवला से हमें जितना भी उसका प्रॉपर्टी है उसे इस पानी में लाना है, तो इसलिए हमें लो फ्लेम पर उबालना होगा। एंड उसके बाद जब आपको लगे कि हाँ अच्छे से ये पक गया है, तब ऑफ कर देना है।
तब बर्नर
एंड फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल ये गाढ़ा पानी बन करके तैयार हो गया है, है ना। तो ऐसे ही हमें तैयार करना है। और सिकाकाई, आंवला, रीठा, ये बहुत ही अच्छे से, ये सारे ही चीज़ें अच्छे से पक करके तैयार हो गई हैं। और बीट रूट का कलर बिल्कुल फेड हो गया है, सारा का सारा कलर इस पानी में आ गया है। तो ये बिल्कुल अब यूज़ करने के लिए रेडी हो गया है, हमें इसे छान लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो गरम गरम हमें इससे अपने बालों को नहीं धोना है। जी हाँ फ्रेंड्स, सिर्फ आपको इसे नहाने से दो से तीन मिनट पहले अप्लाई कर लेना है, फिर साफ पानी से धो लेना है। अगर आप अपने बालों पर तेल लगाए हुए हैं तो यहाँ पर कोई भी माइल्ड शैम्पू ऐड कर सकते हैं, मतलब डाल सकते हैं। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए, थोड़ा सा डाइल्यूट कर लीजिए एंड उसके बाद इस शैम्पू से अपने बालों को धोइए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बाल किसी भी तरह से डैमेज नहीं होंगे। जो केमिकल युक्त शैम्पू आप यूज़ करते हैं ना, उससे तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई भी होते हैं। इनिशियली मतलब स्टार्टिंग में आपको तो पता नहीं चलेगा कि हाँ इस शैम्पू से हमारे बाल ड्राई हो रहे हैं, लेकिन जि, जितना ज़्यादा आप शैम्पू यूज़ करते हैं ना, केमिकल युक्त जो बाज़ार में मिलते हैं, वो सारे ही शैम्पू जितना ज़्यादा आप यूज़ करेंगे उतना ही ज़्यादा धीरे धीरे करके आपके बालों को ड्राई बनाते जाता है। तो इसलिए आपको इस शैम्पू का यूज़ करना है। यकीनन आपके बाल इतने सॉफ्ट रहेंगे और चाहे जितने भी लंबे समय तक आप इसे यूज़ कर लो, ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट होंगे और ना ही कोई इससे आपको हार्स होगा। ठीक है फ्रेंड्स, बस ज़्यादा कुछ नहीं, बालों का झड़ना बंद होगा, बालों की लंबाई तेज़ी से बढ़ेगी और बालों में अच्छा सा कलर आएगा। तो जाइए इस रेमेडी को बनाइए एंड यूज़ करके देखिए, फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।
और अपना।